Indian Navy Recruitment 2020। नमस्कार दोस्तों, इंडियन नेवी की तैयारी करने वाले लाखों अभ्यर्थी जो लगातार इंतजार कर रहे हैं कि कब तक इंडियन नेवी की रिक्रूटमेंट होने वाला है, कब तक इंडियन जो नेवी है उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और इस बार जो S S R, double A और MR की जो वैकेंसीज आएगी उसमें लगभग कितनी वैकेंसीज होगी, कितने कितने पदों पर आपकी भर्ती आएगी, क्योंकि इस साल की जो वैकेंसी है वो नहीं आ पाई है कोविड के कारण। तो यहाँ पर लगातार अभ्यर्थियों को इंतजार हो रहा है। साथ ही इस बार कितनी एज से लेकर कितनी एज वाले कैंडिडेटों को इंडियन नेवी में भर्ती होने का मौका मिलने वाला। दोस्तों इसको लेकर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं, आखिर कब तक आपकी नेवी की वैकेंसी आने वाली है और अलग अलग आपकी जो वैकेंसी आएगी जिसमें आपके S S R, double A और MR की जो वैकेंसी आपके आने वाली है उसके बारे में पूरी डिटेल से इस वीडियो में विस्तार से बात करने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। साथ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाली इंडियन नेवी की हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट दोस्तों आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। उससे पहले दोस्तों आप जिस राज्य से बिलोंग करते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बता दे, आपके राज्य में भी कोई भी इंडियन नेवी की रिक्रूटमेंट रैली आयोजित करवाई जाए तो उसकी जानकारी भी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहे। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो इंडियन नेवी सेलर, जिसमें आपके S S R, M R, M N R recruitment 2020 फरवरी 2021 का जो बैच है उसका नोटिफिकेशन कब तक आएगा, कब तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं कि आपकी जो वैकेंसीज आएगी दोस्तों वो ट्वेल्थ लेवल के आधार पर आएगी। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि एस एस आर और डबल ए की वैकेंसी ट्वेल्थ के आधार पर आती है, जबकि MR और एम एन आर की वैकेंसी आती है वो आपके टेंथ बेसिस के आधार पर आती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डिटेल से बात कर लेते हैं कि आपकी जो 2021 का जो बैच है उसमें एसएसआर की लगभग कितनी वैकेंसी आने के चांसेज है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो एसएसआर की वैकेंसी की बात करें तो एसएसआर की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो यहां पर दो बाईस सौ के लगभग वैकेंसीज बताई गई है, लेकिन वैकेंसीज बार आपकी ज़्यादा आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ पर बात करें MR के अलावा जो आपके डबल ए उसकी वैकेंसी कितनी आने वाली है, तो दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें डबल ए की तो डबल ए की इस बार की वैकेंसी आपके 500 से लेकर 1000 पदों पर आपकी वैकेंसी आ सकती है। वही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हम जो आपके MR और एमएनआर की वैकेंसी, तो यहाँ पर आपके MR एमएनआर की वैकेंसी भी 1000 से लेकर 1500 पदों पर आपकी वैकेंसीज आ सकती है। काफ़ी बड़ी वैकेंसीज आएगी दोस्तों, इसमें और भी बड़ी आपकी वैकेंसीज है उसको बढ़ाया जा सकता है क्योंकि इस साल की आपकी वैकेंसीज नहीं हो पाई है। यहाँ पर एसएसआर के लिए बाईस सौ पद बताए, अप्रोक्सीमेटली बताए, बाईस सौ से ज़्यादा भी हो सकती है आपकी वैकेंसी। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं एसएसआर की जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप टेन प्लस टू पास होना चाहिए, साथ में आपके मैथ, फिजिक्स और फिजिक्स के साथ में एक सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, या तो केमिस्ट्री होनी चाहिए या फिर बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस से आप ट्वेल्थ पास हो तो आप इस भर्ती का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बात आती है दोस्तों यहाँ पर एज क्राइटेरिया की, कौन कौन से कितनी कितनी एज क्राइटेरिया आपका रहने वाला है। तो यहाँ पर इस बार का एज क्राइटेरिया है वो 1 फरवरी 2001 से लेकर 31 जनवरी 2004 के बीच में जिनका जन्म हुआ है वो सभी एसएसआर का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। डबल ए में अलग है थोड़ा, MR एमएनआर में भी आपको छूट मिल जाएगी। यहाँ पर बात करते हैं इंडियन NAVY SSR का जो पे स्केल है वो आपको कितना है, कितनी सैलरीज आपको मिलने वाली है, ट्रेनिंग पीरियड में आपको सैलरीज कितनी मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद में आपको सैलरी कितनी मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो during the initial training period a stipend of R S चौदह हज़ार छः सौ पर मंथ। आपको ट्रेनिंग टाइम में यहाँ पर चौदह हज़ार छः सौ रुपये मंथली यहाँ पर इंडियन नेवी की तरफ से दिए जाएंगे। और उसके बाद में जब आपकी ट्रेनिंग सक्सेसफुली हो जाएगी उसके बाद में आपको पे लेवल जो थर्ड है उसके हिसाब से सैलरी मिलेगी। डिफेंस के जितने भी अलाउंसेज है वो सारे मिलेंगे। आपकी सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ से शुरू होगी और उनसत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपकी सैलरी होगी। उसके बाद में आपको डीए, एमएसपी और अलग से जो डिफेंस के अलाउंसेज है वो सारे यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट बात आती है दोस्तों इंडियन NAVY SSR का जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है उसमें आपके कितने रुपये एप्लीकेशन फीस के रूप में लगने वाले, तो दो सौ पंद्रह रुपये आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते समय फीस यहाँ पर लगती है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं दोस्तों, महत्वपूर्ण अपडेट है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आपका सीबीटी होगा। जी हाँ दोस्तों, computer based test, computer based examination आपका होगा और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में क्वालिफाई होने वाले कैंडिडेटों का फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद उनका पीएफटी होगा और पीएफटी में जो क्वालिफाई होंगे उनका मेडिकल होगा। और नेवी में दोस्तों क्या होता है, जब मेडिकल होता है तो वो आपका बेसिक मेडिकल करवाया जाता है, जबकि आपका जो मेडिकल होता है, जो फाइनल मेडिकल होता है वो यहाँ पर आपके चिल्का में जहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, वहीं पर आपका फाइनल मेडिकल मेडिकल करवाया जाता है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो सिलेक्शन हो जाते हैं, इंडियन नेवी में जिनका सिलेक्शन हो जाता है और वो ट्रेनिंग के लिए भी चले जाते हैं, लेकिन जब चिल्का में उनका मेडिकल होता है तो बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं जिनको बाहर कर दिया जाता है, क्योंकि फाइनल मेडिकल होता है वो आपके चिल्का में ही करवाया जाता है। अब यहाँ पर बात आती है how to apply, form कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूँ, इन्होंने डेट दे रखी है वो अक्टूबर लास्ट से लेकर आपके 10 अक्टूबर के बाद में नवंबर तक, अक्टूबर और नवंबर में आपकी वैकेंसी आने की बात है वो यहाँ पर की गई है, क्योंकि लगातार अभ्यर्थियों का इंतजार हो रहा है कि आपकी जो वैकेंसीज आएगी वो कब तक आएगी, क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी, एज क्राइटेरिया क्या होगा, क्या एज क्राइटेरिया में कोई छूट मिलेगी, क्योंकि इस साल की वैकेंसी आपके नहीं आ पाई है। अब फरवरी 2021 का जो बैच है उसका यहाँ पर आपके अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर फर्स्ट तक आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो इंडियन नेवी की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों अभी तक इसमें जो वैकेंसीज आपको बाईस सौ बता रखी है ये अप्रोक्सीमेटली वैकेंसी है, टेंटेटिव वैकेंसी है, लेकिन इस बार जो वैकेंसी आएगी वो एसएसआर की मैं बता देता हूं आपके, एसएसआर की चार हज़ार से कम वैकेंसी नहीं आएगी, बिल्कुल चार हज़ार प्लस ही आपकी वैकेंसी आने वाली, क्योंकि इस साल बहुत ज़्यादा आपकी वैकेंसी खाली पड़ी है इंडियन नेवी में। उसके अलावा डबल ए की बात करें तो डबल ए की भी यहाँ पर पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार के लगभग डबल ए की भी वैकेंसी आपके आएगी। M N R M N R की भी आपको दो हज़ार के लगभग वैकेंसी इस बार देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप इंडियन नेवी की तैयारी कर रहे हैं तो आप अच्छी तैयारी करें, क्योंकि अब आपकी वैकेंसी है वो जल्द ही यहाँ पर इंडियन नेवी के द्वारा ऑफिशियल जो इसका रिक्रूटमेंट है वो यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। टेंटेटिव जो डेट है ऑफिशियल नोटिफिकेशन की वो यहाँ पर नेवी की तरफ से बताई गई है अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर के अंदर आपका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो इंडियन नेवी की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर आपका जो फरवरी 2021 का बेस है उसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन होगा उसकी डेट है वो अक्टूबर लास्ट से लेकर नवंबर फर्स्ट तक आपका नोटिस है वो इंडियन नेवी की तरफ से जारी किया जा सकता है। तो दोस्तों आप बिल्कुल ना घबराएं, और जो एज क्राइटेरिया वो अलग अलग है, आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें आपका ऑफिशियली जो एज क्राइटेरिया वो दिखाया जाएगा, लेकिन मैंने आपको जो क्राइटेरिया बताया है उसके अंदर अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ आ रही है तो आप इस भर्ती का तीनों स्ट्रीम का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, S S R, double A और MR, M N R का। MR और एम एन आर की जो वैकेंसी जाती है दोस्तों वो टेंथ बेसिस पे आधारित होती है, टेंथ के आधार पर ही आपकी जो वैकेंसीज है वो करवाई जाती है, जबकि एसएसआर और डबल ए की जो वैकेंसीज होती है वो ट्वेल्थ बेसिस के आधार पर करवाई जाती है। तो, तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर करें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।